क्या एक मुस्लिम व्यक्ति देश का प्रधानमंत्री हो सकता है? तो किसी भी व्यक्ति को देश का प्रधानमंत्री होने के लिए उसे भारत देश का नागरिक होना चाहिए और लोकसभा या राज्यसभा दोनों में से किसी भी एक सभा का सदस्य होना चाहिए। क्योंकि भारत एक सेकुलर कंट्री है तो यहाँ कोई भी हिंदू हो या मुसलमान हो या सिख या ईसाई हो, कोई भी हो, ये कंडीशंस जो शर्तें हैं वो पूरी होनी चाहिए और उसके बाद वो देश का प्रधानमंत्री बन सकता है। लेकिन सवाल ये है कि क्या 80 परसेंट हिंदू जनसंख्या एक मुस्लिम व्यक्ति को प्रधानमंत्री के रूप में चुनेगी?